जय हिंद दोस्तों, आज हम कवर करेंगे BA third year fifth semester ancient history यानी Prachin Itihas. दोस्तों ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पाने के लिए दोस्तों Telegram Group का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप उसे ज्वाइन करके मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। पूरे यूट्यूब पर जीके जीएस वाला एक ऐसा चैनल है दोस्तों जो आपको फ्री में यूपीएस प्रोवाइड कराता है, ठीक है। जो सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का फ्री में यूपीएस प्रोवाइड कराता है, ठीक है। किसी भी सब्जेक्ट का आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। मैंने प्राइवेसी हटा दी है, अब मुझे मैसेज कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट का यूपीएस चाहिए आप मुझे मैसेज करिए, मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे Ancient History की दक्षिण भारत का राजनीतिक इतिहास 550 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक, ठीक है। इंग्लिश में भी देख लेंगे क्योंकि दोस्तों जो आपका एडमिट कार्ड मिलता है उसमें आपका सब्जेक्ट इंग्लिश में लिखा रहता है, तो इसे ध्यान दीजिएगा। पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है, 550 एडी टू 1200 एडी, दक्षिण भारत का प्राचीन इतिहास 550 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक। पेपर कोड मस्ट है दोस्तों, पेपर कोड है AAC 301, ठीक है, AAC 301। दोस्तों ये क्लास तीसरा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, क्लास तीसरा है, यूनिट तीसरा है और 30 प्रश्न है, 30 के 30 एकदम मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। उम्मीद है लास्ट तक जरूर देखेंगे आप, ठीक है दोस्तों। इसके पहले मैंने जो क्लास कराया दोस्तों उसके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस क्लास को देखने के बाद आप उस क्लास को भी आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। प्रश्न नंबर एक है दोस्तों, चोलकालीन सैन्य टुकड़ी के मुखिया को क्या कहा जाता था? चोलकालीन सैन्य टुकड़ी के मुखिया को नायक कहा जाता था, ऑप्शन नंबर ए है। प्रश्न नंबर दो है दोस्तों, निम्नलिखित उप समितियों में किसका प्रचलन चोल काल में नहीं था? तो ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों, काष्ठ समिति का, ठीक है। काष्ठ समिति चोल काल में प्रचलन में नहीं था। बाकी से याद रखिएगा दोस्तों, तड़ग समिति, उद्यान समिति और न्याय समिति, ये आपको सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लिखने में हेल्प करेंगे, इसे याद रखिएगा। ये तीनों समितियां जो है वो चोल काल में प्रचलन में थी। कौन कौन सी? तड़ग समिति, उद्यान और न्याय समिति। प्रश्न नंबर तीन है, चोल सेना का मुख्य संगठित हिस्सा कौन था? तो पैदल सेना, ठीक है दोस्तों। चोल सेना का मुख्य संगठित हिस्सा कौन था? पैदल सेना। प्रश्न नंबर चार है, चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवाकृत कैसी है? यानी जो देवियों की आकृति है वो कैसी है? तो चतुर्भुजाकार है, ये मोस्ट है, इसे लिख लीजिएगा जरूर, ठीक है। एक बार और देख लेंगे, चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवाकृति कैसी है? यानी जो दोस्तों देवी देवताओं की आकृति वो कैसी है? तो चतुर्भुजाकार है, याद रखिएगा।
प्रश्न नंबर पाँच है, चोलों का राज्य किस क्षेत्र में फैला था? चोलों का राज्य दोस्तों किस क्षेत्र में फैला था? तो यह कोरोमंडल तट से दक्कन के कुछ भाग तक फैला था। ऑप्शन नंबर डी है। प्रश्न नंबर छः दोस्तों, चोलों के अधीन ग्राम प्रशासन के बहुत से ब्यौरे जिन शिलालेखों में हैं वे शिलालेख कहाँ हैं? तो वे शिलालेख उत्तर मेरून में है। ऑप्शन नंबर डी है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सात है, चोलों काल में राशि यानी जो चोल काल है दोस्तों, चोल काल में राशि जिसे धान के रूप में संग्रह किए जाने वाले भूमि राजस्व को किससे मापते थे? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है, कलम से मापते थे। ठीक है दोस्तों, चोल काल में राशि जिसे हम लोग धान कहते हैं, ठीक है, धान के रूप में संग्रह किए जाने वाले भूमि राजस्व को किससे मापते थे? कलम से मापते थे। प्रश्न नंबर आठ है, नटराज की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति एक उत्कृष्ट उदाहरण है। किसका उदाहरण है? तो चोल काल का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर बी है। प्रश्न नंबर नौ है, चोल राजाओं के स्नानागार एवं भोजनालय का प्रबंध कौन देखता था, पुरुष या स्त्री? तो ये दोनों देखते थे दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है। प्रश्न नंबर दस है दोस्तों, थर्ड ईयर है तो टफ क्वेश्चन पूछेंगे, ध्यान रखिएगा। चोल राज्य में निम्नलिखित प्रशासनिक इकाई पर विचार कीजिए। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर इसमें ए होगा। ठीक है, पहले वलनाडु होगा, फिर कोट्टम होगा, उसके बाद उरु होगा। तो ऑप्शन नंबर ए है इसमें। ठीक है, वलनाडु, कोट्टम, उरु याद रखिएगा। चोल राज्य में निम्नलिखित प्रशासनिक इकाई पर विचार कीजिए, ये उसकी प्रशासनिक इकाई थी। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर ग्यारह है, वह चोल नरेश कौन था जिसके शासनकाल में तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण हुआ था? तो दोस्तों राजराज प्रथम। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है। वह चोल नरेश कौन था जिसके शासनकाल में तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण हुआ था? तो राजराज प्रथम के शासनकाल में दोस्तों बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण हुआ था। प्रश्न नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन चोलों के सिक्कों पर उत्कीर्ण नहीं है? चोलों के सिक्कों पर क्या उत्कीर्ण नहीं है दोस्तों? तो हाथी उत्कीर्ण नहीं है, बाकी धनुष, मत्स्य और चीता यानी मछली, ठीक है, ये तीनों चोल के सिक्कों पर उत्कीर्ण है। हाथी उत्कीर्ण नहीं है, यानी हाथी अंकित नहीं है उस पर।
प्रश्न नंबर तेरह है, गंगे कोंड चोलपुरम की स्थापना किसने की थी? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो राजेंद्र प्रथम ने, ठीक है दोस्तों, राजेंद्र प्रथम ने गंगे कोंड चोलपुरम की स्थापना की थी। प्रश्न नंबर चौदह है, धर्मासन कहा जाता है। धर्मासन दोस्तों किसे कहा जाता है? तो धर्मासन दोस्तों जो चोलकालीन न्यायालय को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी है। धर्मासन किसे कहा जाता है? चोलकालीन न्यायालय को कहा जाता है। प्रश्न नंबर पंद्रह है, किस चोल शासकों द्वारा चीन के लिए व्यापारिक दूत मंडल भेजा गया था? तो दोस्तों राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम और कुलोत्तुंग प्रथम, उपरोक्त सभी के लिए, ठीक है, सभी के लिए चोल शासकों द्वारा चीन के लिए व्यापारिक दूत मंडल भेजा गया था। प्रश्न नंबर सोलह है, चोल शासक राजराज के समय मंडलों की कुल संख्या कितनी थी? मंडलों की कुल संख्या आठ थी, ऑप्शन नंबर ए है। प्रश्न नंबर सत्रह है दोस्तों, चोल सम्राटों ने स्थानीय प्रशासन हेतु ग्रामीण समितियां बनाई, उन ग्रामीण समितियों को क्या कहा जाता था? तो उन ग्रामीण समितियों को वरियम कहा जाता था, ऑप्शन नंबर ए है। प्रश्न नंबर अट्ठारह है दोस्तों, अधिकांश चोलकालीन मंदिर किस देवी देवता को समर्पित है? तो शिव को समर्पित है, ऑप्शन नंबर बी है। प्रश्न नंबर उन्नीस है, चोलकालीन सर्वाधिक प्रसिद्ध कांस्य प्रतिमा किसकी है? तो कांस्य प्रतिमा दोस्तों नटराज की है, ऑप्शन नंबर ए है। प्रश्न नंबर बीस है, चोल काल में निम्नलिखित में से कौन सा कर शैक्षणिक उद्देश्य के लिए था? कर दोस्तों यानी जो लगान होता है उसे कर बोलते हैं, ठीक है, तो सल भोग के लिए, ठीक है। चोल काल में निम्नलिखित में से कौन सा कर शैक्षणिक उद्देश्य के लिए था? तो दोस्तों सलभोग कर शैक्षणिक उद्देश्य के लिए था, याद रखिएगा। प्रश्न नंबर इक्कीस है, कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश था? तो दोस्तों चोल राजवंश, ठीक है, कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश कौन था? चोल राजवंश। प्रश्न नंबर बाईस है, प्रशासन के क्षेत्र में चोल वंश का मुख्य योगदान है? तो संगठित स्थानीय प्रशासन में। प्रश्न नंबर तेईस है, चोल साम्राज्य कितने प्रांतों में विभक्त थे? यानी दोस्तों जो चोल साम्राज्य था वह कितने प्रांतों में बटा हुआ था? तो दोस्तों चोल साम्राज्य छह प्रांतों में बटा था, ऑप्शन नंबर ए है।
प्रश्न नंबर चौबीस है दोस्तों, राजेंद्र प्रथम का महत्वपूर्ण सैन्य अभियान क्या था? गंगा घाटी में किया गया सैन्य अभियान राजेंद्र प्रथम का महत्वपूर्ण सैन्य अभियान था। प्रश्न नंबर पच्चीस है, राजराज प्रथम ने निम्नलिखित द्वीपों में किसको जीता था? मालदीव को या लक्षद्वीप को? तो इसमें दोस्तों दोनों को जीता था, ऑप्शन नंबर सी है। प्रश्न नंबर छब्बीस है दोस्तों, किस राष्ट्रकूट शासक ने परांतक प्रथम को युद्ध में परास्त कर चोलों को अस्थायी रूप से हानि पहुंचाया था? तो दोस्तों कृष्ण तृतीय ने, ठीक है, कृष्ण तृतीय ने दोस्तों यह राष्ट्रकूट शासक थे जो परांतक प्रथम को युद्ध में परास्त कर चोलों को अस्थायी रूप से हानि पहुंचाए थे, ठीक है। प्रश्न नंबर सत्ताईस है, किस चोल शासक ने पांड्यों की राजधानी मदुरा पर अधिकार कर मदुरै कोंड की उपाधि धारण की थी? तो दोस्तों परांतक प्रथम ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है। परांतक प्रथम ने दोस्तों पांड्यों की राजधानी मदुरा पर अधिकार कर मदुरै कोंड की उपाधि धारण की थी। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है दोस्तों, चोल किसके सामंत थे? तो चोल दोस्तों किसके सामंत थे? तो कांची के पल्लवों के सामंत थे, ऑप्शन नंबर बी है। सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ठीक है, यह आपकी जिम्मेदारी है दोस्तों, व्हाट्सएप पर इसे जरूर शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी परीक्षा में अच्छे मार्क्स ला सकें, ठीक है। प्रश्न नंबर उनतीस है, उड़न कुट्टम नामक अधिकारी किसे कहा जाता है? उड़न कुट्टम नामक अधिकारी राजा के समीप रहने वाले उच्च अधिकारी को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी है। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, पहले विजिट किए हैं या फिर पुराने हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों, ताकि छठे सेमेस्टर में भी आप हमारे साथ जुड़े रहें, ठीक है। अंतिम प्रश्न है दोस्तों, चोल शासक राजराज के समय मंडलों की कुल संख्या कितनी थी? चोल शासक कौन था? राजराज। तो दोस्तों इसके समय में मंडलों की संख्या कितनी थी? तो इसके समय में मंडलों की संख्या आठ थी, ऑप्शन नंबर ए है। दोस्तों क्लास अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि छठे सेमेस्टर में भी आप हमारे साथ जुड़े रहें दोस्तों, ठीक है। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।